Good evening everyone, a very good evening to all of you बच्चों। Welcome to Lakshya Batch 2.0 Control Systems and welcome to Kreatryx YouTube channel my dear friends. We are live और वापस आ गए हैं बेटा आपके लिए एक और control systems का लेक्चर लेकर के, मचाने वाले हैं, आग लगाने वाले हैं इस session के अंदर। और आज डिस्कशन करेंगे बेटा Bode Plot के अराउंड। तो Bode Plot के अराउंड हमारा डिस्कशन रहेगा, काफी मजा आने वाला है, आप लोग काफी एंजॉय करने वाले हो इस session को। एकदम बेसिक से कुछ चीजें मैं आपको कराने वाला हूं, जिसको करने के बाद आपका Bode Plot पे कमांड अच्छा हो जाएगा। और eventually what we are going to do is we are going to go deep into Bode Plot. काफी डीप डाइव करने वाले हैं, मस्त तरीके से एकदम एक एक चीज को सीखने वाले हैं और एक एक चीज को हम लोग एक्सप्लोर करने वाले हैं। So before we start, let me introduce myself. My name is Ankit Goyal. I got All India Rank 1 twice in GATE in 2014 and 2018. I was awarded gold medal by President of India himself in the year 2013 when I graduated from IIT, and I am currently working as a AVP at Unacademy for the GATE department. अब मेरे बारे में मैं ये सारी बातें मेरे बच्चे जानते हैं, लेकिन अगर आप लोग बेटा मेरे से पहली बार मिल रहे हो तो मेरे बारे में ये बातें जान लीजिए, समझ लीजिए, क्योंकि आपको आपके Educator के बारे में पता होना चाहिए। और एक चीज ध्यान रखिएगा बेटा, as long as you are on this channel, आप मेहनत कर रहे हो, हमारी टीम के साथ जुड़े हो, हमारे एजुकेटर्स के साथ जुड़े हो, there is nothing that you can not achieve. कोई ऐसी मंजिल नहीं है जिसको आप हासिल नहीं कर सकते, कोई ऐसा मुकाम नहीं है जिसको आप पा नहीं सकते। There is everything that you can achieve. आपको बस बेटा क्या करना है, इस चैनल पे जुड़े रहना है, इस पे आने वाले सभी इनिशिएटिव्स को ज्यादा से ज्यादा स्प्रेड करना है, मैक्सिमम जनता तक पहुंचाना है, सबको बताना है यार यहाँ पे फ्री एजुकेशन प्रोवाइड हो रहा है, they need to be a part of it. और इसके अलावा आपको क्या करना है बेटा, इसके अलावा आपको हमारे चैनल के साथ जुड़े रह करके निरंतर मेहनत करनी है, लगातार मेहनत करनी है, और फिर देखो क्या मस्त तरीके का रिजल्ट आता है। और देखो यार, मेरी फ्री special क्लासेस भी होती हैं यहाँ पे। ये जो लिंक है अगर इस पे जाओगे ना तो मेरी सारी की सारी फ्री special क्लासेस आप पाओगे, उन्हें देखो, उन्हें एंजॉय करो। वहां पे ढेर सारा प्रैक्टिस मटेरियल है, जैसे practice for H A L, H P C L, R V U N L, concept through question, GATE P Y Q, practice session, marathon session, सारी चीजें हैं। तो बेटा इसके अलावा मैं ना डेली special क्लास ले रहा हूं एयरपोर्ट अथॉरिटी एग्जाम के लिए। अब तो उसकी डेट भी आ चुकी है, तो आप मेरे साथ डेली क्वेश्चन कीजिए एट 11:30 AM। कितने बजे करेंगे? एट 11:30 AM।
ठीक है भाई, तो आप लोग डेली आइए मेरे साथ special क्लास में क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए। चलो तो अब हम आज के टॉपिक पे आते हैं बेटा, that is the Bode Plot analysis. तो आज मैं आपको Bode Plot बताने वाला हूं। अब देखो, सबसे पहले बात होती है frequency domain analysis of open loop transfer function. Open loop transfer function जैसे कि आपको मान लो जीएस दे रखा है, ठीक है, या जीएस एचएस कह दो, ठीक है। ये क्या हो जाता है, लूप ट्रांसफर फंक्शन। ज्यादातर जगह क्या होता है ना, हम लोग जीएस एचएस का ही प्लॉट करते हैं, और अगर यूनिटी फीडबैक है तो जीएस का, है ना। ये जो जीएस एचएस है बेटा, ये हमारा किसके बराबर हो जाता है, this becomes equal to GS for unity feedback, ठीक है जी। अब क्या होता है, इसका जब फ्रीक्वेंसी डोमेन एनालिसिस करना होता है तो हम क्या करते हैं बेटा, हम एस की जगह पुट करते हैं जे ओमेगा, ठीक है। एस की जगह क्या पुट करते हैं हम लोग, जे ओमेगा। मैंने पहले भी बताया था, एस की जगह जे ओमेगा पुट करने का मतलब है आप लैप्लास से फोरियर डोमेन में आ रहे हैं। फ्रीक्वेंसी डोमेन का मतलब क्या होता है, एक्चुअली इसका मतलब होता है फोरियर ट्रांसफॉर्म, यानी कि फ्रीक्वेंसी डोमेन। तो अब हम क्या करते हैं, फ्रीक्वेंसी डोमेन के लिए हम S की जगह पुट करते हैं जे ओमेगा। ये जो आप S की जगह जे ओमेगा पुट करते हो ना बेटा, इसका मतलब है जो आपका कॉम्प्लेक्स S plane है, है ना, S एक कॉम्प्लेक्स नंबर होता है ना, आपको पता है, रियल पार्ट भी होता है उसका, इमेजिनरी पार्ट भी होता है। ये जो मेरे बच्चों आपका S plane है सिग्मा जे ओमेगा वाला, इसमें जब आप S को जे ओमेगा पुट कर रहे हो तो एक्चुअली आप ना वाई एक्सिस की बात कर रहे हो, ये वाली एक्सिस, ठीक है। यहां पे आप परफॉर्म कर रहे हो, यहां पे आप क्या कर रहे हो, यहां पे आप कह दे रहे हो फ्रीक्वेंसी डोमेन, ठीक है। अब हम लोग जब S की जगह जे ओमेगा पुट कर देते हैं बेटा, तो हमको क्या मिल जाता है, जी जे ओमेगा मिल जाता है। और मैंने आपको बताया भी था ये कॉम्प्लेक्स फॉर्म में आता है, करेक्ट। अब कॉम्प्लेक्स फॉर्म में आता है तो इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं। मैंने बताया था या तो इसको रियल इमेजिनरी लिख सकते हो, that is the rectangular form, या फिर आप इसको लिख सकते हो पोलर फॉर्म में विद मैग्नीट्यूड एंड एंगल। तो ये जो आपका जी जे ओमेगा होता है ये क्या बन जाता है, ये बन जाता है mod of G J omega angle G J omega, mod of G J omega angle G J omega, ठीक है। अब यहां पे ये जो mod of G J omega versus omega, ये क्या कहलाता है भाई? ये कहलाता है मैग्नीट्यूड प्लॉट, ठीक है। और angle G J omega versus omega ये कहलाता है आपका फेज प्लॉट। क्या कहलाता है? फेज प्लॉट, ठीक है। तो Bode Plot के अंदर बेटा यही दो प्लॉट्स के बारे में आपको बात करनी है, मैग्नीट्यूड और फेज। और मैंने आपको एक चीज और बताई थी, बोडे ने क्या मस्त चीज की थी, क्या डिफरेंट किया था कि उसने ये बोला यार हम एग्जैक्ट मैग्नीट्यूड क्यों लें, हम एग्जैक्ट फेज क्यों लें। तो उन्होंने क्या किया था, अप्रोक्सीमेट कर दिया था। आज मैं आपसे इसी अप्रोक्सीमेशन के बारे में डिस्कस करने वाला हूं, जिससे कि आपको काफी ज्यादा क्लैरिटी मिलेगी कि बोडे ने ये जो प्लॉट डिराइव किए ये कैसे किए। अब देखो जैसे फंक्शन दे रखा है k by S S plus one, ठीक है, k by S into S plus one, जैसे ये दिया। आपने सबसे पहले क्या किया, सबसे पहले आप जे ओमेगा में आए मेरे भाई, ठीक है। तो आपने s की जगह क्या पुट किया, आपने s की जगह पुट किया j omega, k by j omega one plus j omega. अब अगर आप इसका मॉड लोगे तो क्या आएगा, k बाय ये आएगा, ये आएगा ना, k by omega one plus omega square root में। और अगर आप इसका एंगल लेते हो मेरे भाई, अगर आप इसका एंगल लेते हो तो डिनोमिनेटर में जे ओमेगा का एंगल माइनस नाइनटी, माइनस क्यों लगा रहा हूं क्योंकि डिनोमिनेटर में है, वन प्लस जे ओमेगा का टेन इनवर्स ओमेगा डिनोमिनेटर की वजह से माइनस, तो minus ninety minus tan inverse omega. अब एक्चुअली बेटा ये जो है ना, ये एग्जैक्ट मैग्नीट्यूड और एग्जैक्ट फेज है। अगर मैं आपको मैग्नीट्यूड और फेज इसका ड्रॉ करके दिखाऊं ना, तो एक्चुअली मैग्नीट्यूड तो इसका हाइपरबॉलिकली चलेगा। देखो मैग्नीट्यूड जो है ना इसका एक्चुअली हाइपरबॉलिकली चलेगा कि जीरो फ्रीक्वेंसी पे इनफाइनाइट आएगा और इनफाइनाइट फ्रीक्वेंसी पे it will come out to be zero.
ठीक है, तो मैग्नीट्यूड कैसे जाएगा, कुछ इस टाइप से। क्लियर बात है ना, मैग्नीट्यूड ऐसे ही जाएगा ना, जीरो फ्रीक्वेंसी पे इंफिनिटी आ रहा है और इनफाइनाइट फ्रीक्वेंसी पे ये जीरो आ रहा है। और अगर फेज की बात करें भाई, फेज तो पूरा का पूरा नेगेटिव आ रहा है, माइनस नाइंटी माइनस टेन इनवर्स। अब फेज में मेरे बच्चों अगर आप ओमेगा को जीरो पुट करोगे तो माइनस नाइंटी आएगा, और ओमेगा को इंफिनिटी अगर पुट करोगे ना तो टेन इनवर्स भी नाइंटी देगा, माइनस नाइंटी माइनस नाइंटी हो जाएगा माइनस वन एट्टी। तो फेज आपका वेरी करने वाला है माइनस नाइंटी से माइनस वन एट्टी के बीच में। ठीक है, तो फेज यहां से शुरू होगा, इस टाइप से जाएगा, ये जाएगा माइनस नाइंटी से माइनस वन एट्टी में, फेज वर्सेस ओमेगा, तो ये बनेगा। ठीक है, लेकिन क्या होता है ना बेटा, आप लोग ये एग्जैक्ट प्लॉट से ज्यादा कुछ एनालिसिस कर नहीं पाओगे और हर फंक्शन के लिए मैनुअली अप्रॉक्स एग्जैक्ट प्लॉट बना पाना इजी नहीं होता है। इसीलिए बोडे ने अप्रोक्सीमेशन की बात की। किसकी बात की? बोडे ने अप्रोक्सीमेशन की बात की। चंद्रा अगर अभी अभी प्लस ज्वाइन किया तो बेटा डीसी मशीन से स्टार्ट कर लो, है ना। कल जैसे एक क्लास होगी, दूसरा तो डाउट क्लियरिंग रहेगा, संडे पूरा ऑफ रहेगा आपका, तो संडे को निपटा लेना पीछे के लेक्चर। अभी तो वैसे भी कंस्ट्रक्शन ही पढ़ा रहा हूं। अब बात है मॉडिफिकेशन ऑफ मैग्नीट्यूड कैलकुलेशन। अब इन्होंने मॉडिफाई क्या किया, मैग्नीट्यूड में क्या अप्रोक्सीमेशन किया। इन्होंने ये बोला ये जो मैग्नीट्यूड आप निकाल रहे हो मेरे भाई, ठीक है, इसको ना डेसिबल में निकाल लो। डेसिबल में कैसे निकाल लोगे भाई? 20 log on a base of 10 1 by omega root over 1 plus omega square. तो minus twenty log omega minus ten log 1 plus omega square. Minus ten क्यों हुआ? इसका रूट मैं बाहर ले आया। अब देखो यार, ये जो टर्म है ना वन प्लस ओमेगा स्क्वायर, ये वाली टर्म आ रही है आपकी नॉन लीनियर, करेक्ट? ये टर्म आपकी आ रही है नॉन लीनियर।
तो इसको इन्होंने लीनियर बनाने का जुगाड़ निकाला। कैसे लीनियर बनाने का जुगाड़ निकाला? इन्होंने बोला यार दो कंडीशन ले लो, एक ये कि जब ये ओमेगा स्क्वायर वन से काफी बड़ा है, और एक वो जब ओमेगा स्क्वायर वन से काफी छोटा होगा। मैंने आपको बताया था ना एसिम्प्टोटिक अप्रोक्सीमेशन, याद आ रहा है? मैंने आप लोगों को बताया था एसिम्प्टोटिक अप्रोक्सीमेशन यानी एक्सट्रीम पॉइंट्स पे आप लेके चलते हो, या तो बहुत ही छोटी फ्रीक्वेंसी या बहुत ही हाई फ्रीक्वेंसी। तो इन्होंने क्या बोला, ऐसे केस कंसीडर कर लो भाई कि omega much much less than one, अगर ऐसा है तो मैग्नीट्यूड इन डीबी क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी लॉग ओमेगा, ठीक है। और यहां पे omega less than, much much less than one है तो आप ओमेगा स्क्वायर को इग्नोर करोगे, तो टेन लॉग वन कितना आएगा, जीरो, लॉग ऑफ वन होता है zero. Case two, case two आप ले लो omega much much greater than one. अगर omega much much greater than one है बेटा तो यहां वन को इग्नोर कर दो, तो ten log omega square, omega square की पावर को अगर बाहर ले जाएं तो ये ट्वेंटी हो जाएगा, twenty log omega, twenty log omega कितना हो गया, फोर्टी लॉग ओमेगा, कितना हो गया, माइनस फोर्टी लॉग ओमेगा, ठीक है। Twenty log omega, twenty log omega बन गया फोर्टी लॉग ओमेगा। अब इन्होंने पता है क्या किया, इन्होंने ये जो Bode Plot ड्रॉ किया ये इन्होंने ओमेगा के अगेंस्ट नहीं किया, इन्होंने लॉग ऑफ ओमेगा के अगेंस्ट किया। सर ऐसा क्यों? क्योंकि बेटा अगर ओमेगा को एकदम लो वैल्यू से एकदम हाई वैल्यू तक लेके जाओगे, जैसे ओमेगा को मान लो आप 0.1 से लेके जाओ 10 की पावर 5 तक, ठीक है, मान लो आप ओमेगा को लेके जाओ 0.1 से लेके 10 की पावर 5 तक। अब अगर एक नॉर्मल ग्राफ पेपर पे आप इस ग्राफ को बनाओगे तो पॉसिबल ही नहीं है बेटा 0.1 से 10 की पावर 5 तक जाना। लेकिन 0.1 का लॉग में वैल्यू होता है माइनस वन और 10 की पावर 5 का लॉग में वैल्यू होता है 5, तो माइनस वन से 5 तक जा पाना एकदम पॉसिबल है, लेकिन सीधे 0.1 से 10 की पावर 5 तक नहीं जा सकते। तो यहां पे बोडे ने क्या किया, Bode considered magnitude in dB, ठीक है, Bode considered magnitude in dB and plotted against Log of omega. Sir log of omega के अगेंस्ट क्यों प्लॉट किया था? ये आपसे पूछा जाता है बेटा कि Bode Plot लॉग ओमेगा में क्यों बनता है, तो आपके पास रीजन रेडी रहना चाहिए। तो can cover wider range of frequency. और पता है Bode Plot इतना पॉपुलर है बेटा कि ये जो आपका एनालॉग है, एनालॉग में भी जो आप फिल्टर्स का दिखाते हो ना कि कौन सी फ्रीक्वेंसी इसको पास कर रहा है, कौन सी फ्रीक्वेंसी को स्टॉप कर रहा है, ये एम्पलीफायर का फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स दिखाते हो, सब के सब Bode Plot हैं। वो उनकी एक्स एक्सिस ओमेगा नहीं होती, प्रैक्टिकली उनकी एक्स एक्सिस लॉग ओमेगा होती है। तो आप इतनी जगह Bode Plot देखते हो बट आप रियलाइज नहीं करते हो कि बात वहां Bode Plot की हो रही है। जैसे मैं भी एम्पलीफायर पढ़ाता हूं तो मैं क्या है रिस्पॉन्स ड्रॉ कर देता हूं फ्रीक्वेंसी के अगेंस्ट कि भाई पहले बढ़ रहा है फिर कांस्टेंट है फिर गिर रहा है, लेकिन वहां पे हम ये डिस्कस नहीं करते क्योंकि तब तक बच्चों ने कंट्रोल पढ़ा भी नहीं होता है कि एक्चुअली वो Bode Plot बन रहा है, मैग्नीट्यूड रिस्पॉन्स बन रहा है। ये बात समझ में आई? अब ये देखो मैग्नीट्यूड आपका आएगा वाई एक्सिस पे डीबी में, एक्स एक्सिस पे आएगा लॉग ओमेगा। तो बेटा इनके बीच का y अपॉन एक्स क्या देगा आपको? स्लोप देगा। क्या देगा आपको? स्लोप देगा। तो देखो जैसे आपका केस वन है, केस वन है तो यहां पे magnitude in dB is minus twenty log ten omega, ठीक है। तो यहां पे ना आपका जो स्लोप आ रहा है, स्लोप को हम लिखते हैं y equal to m x के अनुसार minus twenty dB per decade. Sir ये डेकेड क्या चीज है? देखो y axis की यूनिट तो क्लियर है ना, ठीक है, y axis की यूनिट तो क्लियर है, डेसिबल है। ये डेकेड कैसे हुई x axis की यूनिट? देखो आप ये कहते हो delta y by delta x is the slope. अगर मैं आपसे ये कहूं बेटा कि y axis जो है आपका वो है मैग्नीट्यूड इन डीबी, करेक्ट, और जो आपका x axis है वो क्या है? वो है लॉग टेन ओमेगा। तो मैं कहता हूं कि अगर आपको डेल्टा x निकालना है तो आपने क्या किया, log ten omega two minus log ten omega one, तो ये क्या हुआ, log ten omega two by omega one.
अब मान लो मैं कहता हूं कि if delta x one unit है, स्लोप का मतलब यही तो होता है कि अगर x में वन यूनिट का चेंज करें तो y में कितने यूनिट का चेंज आएगा। समझ रहे हो बात? स्लोप का मतलब delta y by delta x का यही तो मतलब है कि अगर मैं x में वन यूनिट चेंज कर दूं, यानी डेल्टा x अगर मैं वन कर दूं तो स्लोप डेल्टा y के बराबर आता है। ध्यान से सोचो, ध्यान से सोचो भाई कि अगर आप डेल्टा x वन कर दो तो डेल्टा x वन कर देने से delta y will be equal to slope. यानी कि अगर x में वन यूनिट का चेंज लिया जाए तो y में कितना चेंज आता है वो हमें बताता है स्लोप। तो अगर मैं डेल्टा x को वन यूनिट कर दूं तो omega two by omega one बनेगा टेन, यानी कि फ्रीक्वेंसी हो गई दस गुना। बेटा फ्रीक्वेंसी दस गुना होने का मतलब है डेकेड, डेकेड का मतलब होता है टेन। जैसे कहते हैं ना टाइम के अंदर भी वन डेकेड is ten years, तो सेम वे में टेन का जो फैक्टर है ये आपको बता रहा है डेकेड। ये क्या बता रहा है आपको? डेकेड। समझ आया ये डेकेड वर्ड कहां से आया, क्यों आया स्लोप के अंदर डेकेड नामक वर्ड? क्लियर हुआ सबको? जल्दी से बोलो, क्लियर हुआ इस स्लोप में डेकेड वर्ड क्यों यूज किया? क्योंकि लॉग टेन ओमेगा में वन यूनिट का मतलब है फ्रीक्वेंसी का दस गुना होना, है ना। ये जो एक्स एक्सिस है इसमें वन यूनिट चेंज होने का मतलब है फ्रीक्वेंसी में टेन यूनिट का चेंज। अब ऐसे ही सोचो आपका जो केस टू था, जो आपका केस टू था बेटा, उसमें आपका मैग्नीट्यूड आया था minus forty log ten omega, तो यहां पे आपका स्लोप कितना आ गया? Minus forty dB per decade, minus forty dB per decade. ठीक है, तो इस टाइप से आपको स्लोप देखना होता है, यानी जो लॉग टेन ओमेगा वाली टर्म है ना, उसके बाहर क्या लिखा हुआ है वही आपका स्लोप कहलाता है, उसी स्लोप की आपको लाइन ड्रॉ करनी होती है। अब देखो बोडे मैग्नीट्यूड प्लॉट कैसे बन गया, इन्होंने क्या चेंज कर दिया। जो अभी आपने हाइपरबोलिक ग्राफ बनाया ना, उसको बड़ा सिंप्लीफाई कर दिया इन्होंने। जो आप हाइपरबोलिक में थे लॉग लेके ना आप लीनियर में आ गए, यहां पे मैग्नीट्यूड आ गया डीबी में, यहां पे आ गया लॉग टेन ओमेगा। लेकिन पता है एक्स एक्सिस पे जो पॉइंट मार्क करते हैं ना बेटा, पॉइंट आप ओमेगा का ही मार्क करते हो, तो आपकी जो कॉर्नर फ्रीक्वेंसी है वो वन है। कैसे सर? क्योंकि बॉर्डर आप वन से ले रहे हो ना, कल कॉर्नर फ्रीक्वेंसी समझाया था ना, वन अपॉन टाइम कांस्टेंट, तो ये कॉर्नर फ्रीक्वेंसी तुम्हारी वन है। तो ये कह रहा है वन से पहले लाइन जो आ रही है उसका स्लोप है माइनस ट्वेंटी वन से पहले जो लाइन आ रही है उसका स्लोप है माइनस ट्वेंटी और वन के बाद जो लाइन जाएगी उसका स्लोप होगा माइनस फोर्टी। तो देखो ज्यादा टिल्ट हो गई ना, समझ में आया इन्होंने क्या किया? इनिशियली जो लाइन बन रही है उसका स्लोप है माइनस ट्वेंटी, बाद में वन के बाद जो लाइन बन रही है माइनस फोर्टी डीबी पर डेकेड। इन्होंने ग्राफ का शेप ही बदल डाला, इन्होंने ग्राफ को अप्रोक्सीमेट कर दिया with the help of asymptotes. Clear हुई बात? क्लियर हुई भाई? जल्दी से बताओ, जल्दी से बोलो, सभी लोगों को क्लियर हुआ ये ग्राफ? ठीक है। अब ऐसे ही ना बेटा एक और यूनिट होती है जो कि एक्स एक्सिस की होती है, वो होती है ऑक्टेव। ऑक्टेव क्या होता है, अगर omega two by omega one ये टू आ जाता है तो this is termed as one octave. तो log ten base omega two minus log ten base omega one log ten base omega two by omega one. अब omega two by omega one तो टू पॉइंट, हाँ टू आ रहा है ना, तो लॉग टेन बेस टू कितना हो गया, पॉइंट थ्री जीरो वन जीरो। ये हुआ डेकेड, मतलब कि one octave, one octave is point three zero one zero decade. और या फिर आप ऐसे कह दो one decade is one by point three octave. Correct? ये बात समझ में आई? अगर omega two by omega one का रेशियो टू बन रहा है तो उसे क्या कहते हैं भाई? उसे कहते हैं ऑक्टेव। और एक ऑक्टेव के अंदर कितने डेकेड आते हैं? पॉइंट थ्री। या एक डेकेड के अंदर कितने ऑक्टेव आते हैं? One upon point three. अब देखो जैसे आपका स्लोप था, मान लो स्लोप था ट्वेंटी डीबी पर डेकेड, ठीक है। अब यहां पे अगर आप एक डेकेड की जगह डालोगे one upon point three octave, तो ये क्या हो जाएगा, सिक्स डीबी पर ऑक्टेव। क्या हो जाएगा, सिक्स डीबी पर ऑक्टेव, ठीक है। तो इसीलिए यूनिट दो हो सकती है। देखो स्लोप की, स्लोप जो है ना, ये जो आपने ट्वेंटी फोर्टी देखा तो आपको एक चीज तो समझ आई होगी, ये जो स्लोप है ट्वेंटी के मल्टीपल में ही चलने वाला है। किसके मल्टीपल में चलने वाला है? ट्वेंटी के मल्टीपल में ही चलने वाला है। तो slope is always in Slope is always in multiples of 20 dB per decade और 6 dB पर ऑक्टेव। इसके मल्टीपल में चलेगा, जैसे 20, 40, 60, 80, ऐसे 6, 12, 18, 24। ठीक है, ये बात क्लियर है? ये बात क्लियर है भाई सभी लोगों को? चलो, अब पर्पस ऑफ अप्रोक्सीमेट प्लॉट क्या था भाई? ऐसा क्यों करना पड़ा, अप्रोक्सीमेट प्लॉट क्यों बनाना पड़ा? ऐसी क्या बात हो गई कि आपको अप्रोक्सीमेट प्लॉट पे आना पड़ा मेरे भाई? सोचो जरा, मुझे बताओ अप्रोक्सीमेट प्लॉट पे क्यों आए, बताओ जल्दी से। ऐसी क्या बात हो गई, ऐसी क्या मजबूरी आ गई कि आप लोग अप्रोक्सीमेट प्लॉट पे आ गए? सोचो। इसका बेटा सिंपल सा रीजन था कि जो नॉन लीनियर टर्म्स थी ना, उनके कारण प्लॉट बनाना बहुत ज्यादा टफ हो गया था। जैसे कि मैंने आपको बताया ना अभी कि मैग्नीट्यूड जो डीबी में हमारे पास आया वो आया minus twenty log omega minus twenty log, uh, root one plus omega square. अब देखो यार, अगर मैं आपसे कहूं ये जो सेकंड टर्म है, ये जो सेकंड टर्म है, इसका ग्राफ आप ड्रॉ करके दिखाओ लॉग टेन ओमेगा के अगेंस्ट, आप कहोगे सर नहीं हो पाएगा। भाई लॉग ओमेगा के अगेंस्ट इसका ग्राफ कैसे ही बना पाओगे? Curve of this term against, against log 10 omega cannot be manually drawn, cannot be manually drawn. ठीक है, मैनुअली नहीं बन सकता मेरे भाई, मैनुअली नहीं बन सकता। आप खुद ये सोचो ना, अगर आपको क्वेश्चन आ जाए एग्जाम में कि एक फंक्शन दे रखा है y है ये और x दे दूं log 10 ओमेगा, तो क्या आप बना पाओगे? अगर log 10 ओमेगा को x भी लिख लोगे तो यहां डायरेक्टली log 10 ओमेगा तो दिख ही नहीं रहा, यहां तो log के अंदर ही 1 प्लस ओमेगा स्क्वायर आ गया, log ओमेगा तो बना ही नहीं। जैसे देखो इसका ग्राफ तो log ओमेगा के अगेंस्ट बन जाएगा, सीधे सीधे एक स्ट्रेट लाइन आएगी माइनस ट्वेंटी स्लोप की, लेकिन इसका ग्राफ log ओमेगा के अगेंस्ट नहीं बन पाएगा, इसीलिए इस टर्म को अप्रोक्सीमेट करना जरूरी हो गया। इसको थोड़ी ना अप्रोक्सीमेट किया यार, ये तो फिक्स रखा, ये तो एज इट इज रखा क्योंकि ये log ओमेगा के अगेंस्ट लीनियर है।
तो बेसिकली मैंने क्या कर दिया बेटा, अप्रोक्सीमेट प्लॉट से जो भी नॉन लीनियर टर्म्स आ रही थी ना आपकी, उनको मैं लीनियर की तरफ ले गया। मैंने क्या कर दिया, नॉन लीनियर टर्म्स को कन्वर्ट कर दिया लीनियर में। क्लियर हुई ये बात? Non linear terms become converted to the linear terms. अब modification of the phase calculation, phase को कैसे मॉडिफाई किया भाई? फेज को देखो, फेज आ रहा था minus ninety minus tan inverse omega. अब अगर मैं ये कहता हूं, यहां पे भी दो केसेस की मैं बात करता हूं, पहला omega much much less than one, अगर ये ओमेगा बहुत छोटा है तो आप फेज कह सकते हो minus ninety degree, tan inverse omega को इग्नोर कर दो। और case two, omega much much greater than one, मान लो ओमेगा टेंडिंग टू इंफिनिटी हो गया, अगर ओमेगा टेंडिंग टू इंफिनिटी हो गया, टेन इनवर्स देगा 90, माइनस नाइनटी माइनस नाइनटी आएगा माइनस वन एट्टी डिग्री, तो ये हो गया भाई माइनस वन एट्टी। तो इन्होंने क्या बोला ना कि फेज प्लॉट को भी अप्रोक्सीमेट कर दो, फेज प्लॉट को भी अप्रोक्सीमेट कर दो, ठीक है। अब ये कैसे अप्रोक्सीमेट कराया, सबसे मतलब एक तरह से क्रूड अप्रोक्सीमेशन आप कह सकते हो बेटा, बहुत ही मतलब एकदम ही ऊपर ऊपर लेवल पे अप्रोक्सीमेट कर डाला। इन्होंने क्या बोला, जैसे देखो यहां पे तुमने ओमेगा इक्वल टू वन लिया कि वन से पहले तक जो आपका एंगल चल रहा है ना वो माइनस नाइन्टी चल रहा है, ऐसा इन्होंने बोला। वन से पहले तक कितना एंगल चल रहा है भाई, माइनस नाइन्टी, और वन के तुरंत बाद एंगल हो जाता है माइनस वन एट्टी, ऐसा बोल दिए, ठीक है, कि वन से पहले पहले माइनस नाइन्टी और दूसरा हो गया minus one eighty, phase versus omega. जबकि आप जानते हो बेटा एग्जैक्ट कर्व आपका कैसे था, इस टाइप से था, है ना। ये जो मैंने आपका, अ, रेड कलर में बनाया है ना, ये आपका एग्जैक्ट है, और ये जो पिंक कलर में बनाया है दिस इज अप्रोक्सीमेट।
This is approximate. ठीक है भाई, यहां तक बात क्लियर हुई। पता है एक और बहुत अच्छा इसके अंदर अप्रोक्सीमेशन होता है कभी-कभी। कैसा अप्रोक्सीमेशन होता है ये आपको पता है ना, वन आपकी कॉर्नर फ्रीक्वेंसी है। कुछ क्वेश्चंस में ऐसा अप्रोक्सीमेशन भी दिया गया है। अब वो अलग बात है, ये देखो जो मैंने पिंक वाला कर्व तुमको दिखाया है ना, ये स्टैंडर्ड है, मतलब जो बुक्स के अंदर मेंशन्ड है, बट कुछ क्वेश्चंस में बहुत अच्छा अप्रोक्सीमेशन इसको करके देते हैं। कैसे देते हैं मैं दिखाता हूं। क्या कहते हैं, जो कॉर्नर फ्रीक्वेंसी है ना बेटा, इससे वन टेंथ फ्रीक्वेंसी ले लो। क्या ले लो इससे, वन टेंथ, यानी अगर ये वन है तो आप पहला पॉइंट मानो पॉइंट वन, और एक इससे टेन टाइम्स ले लो, मतलब एक डेकेड कम और एक डेकेड ज्यादा। तो अगर आप यहां पे देखो, क्योंकि एक्स एक्सिस तो लॉग ओमेगा है ना, एक्स एक्सिस तुम्हारा लॉग ओमेगा है, तो लॉग ओमेगा में तुम एक डेकेड कम और एक डेकेड ज्यादा ले लो। जैसे ये वन है, तुमने पॉइंट वन लिया और तुमने यहां पे टेन लिया। अब क्या फंडा होता है, देखो ये माइनस नाइन्टी डिग्री वाली लाइन है, अब इसी के नीचे माइनस वन एट्टी वाली लाइन है, ठीक है। अब यहां पे क्या फंडा होता है भाई, ध्यान से देखिए, ठीक है। हाँ देखो ये कहते हैं कि पॉइंट वन तक आप माइनस नाइन्टी ही लेके चलो। पहले आप वन तक ले रहे थे ना माइनस नाइन्टी, आप पॉइंट वन तक माइनस नाइन्टी लो और बोलो पॉइंट वन से टेन तक लीनियरली माइनस वन एट्टी तक जा रहा है, और फिर यहां पे माइनस वन एट्टी। अब ये वाला जो ग्राफ अगर आप देखो रेड वाला, ये एग्जैक्ट ग्राफ के ज्यादा करीब है ना, मतलब this is a better approximation क्योंकि it resembles the exact graph much more. और पता है इसकी खूबसूरती क्या है ग्राफ की, ये देखो ये माइनस नाइन्टी है, ये माइनस वन एट्टी है, वन जो है इन दोनों का मिड पॉइंट है। तो बेटा यहां पे जो आपको फेज मिल रहा होगा ना, वो मिल रहा होगा minus one thirty five. Mid point पे फेज भी मिड पॉइंट ही मिलेगा।
मिड पॉइंट क्यों मिलेगा यार? लीनियर कर्व में अगर एक्स एक्सिस पे मिड पॉइंट ले रहे हो तो वो वाई एक्सिस का भी मिड पॉइंट ही देगा। एक्स एक्सिस पे अगर पॉइंट वन और टेन का मिड पॉइंट वन ले रहे हो, अब ये मत कहना सर पॉइंट वन और टेन का मिड पॉइंट वन कैसे हुआ, point one plus ten by two तो आता है फाइव पॉइंट जीरो फाइव। अरे ऐसे नहीं होता मेरे भाई, ये जो एक्स एक्सिस होती है ये एक्चुअली क्या होती है, ये एक्चुअली होती है log ten omega. Log ten omega में आप एक चीज देखो, वन की वैल्यू कितनी होगी, लॉग में रखोगे तो वन की वैल्यू जीरो, पॉइंट वन की वैल्यू कितनी होगी माइनस वन, और टेन की वैल्यू कितनी होगी वन। तो ये माइनस वन है, ये जीरो है और ये वन है, तो हो गया ना mid point. Zero is the mid point of minus one and one. तो बेटा देखो, जब भी आपको Bode Plot मिलेगा एक्स एक्सिस पे हमेशा ओमेगा लिखा होगा, लेकिन ये बात आपको अपने जहन में रखनी है, आपको अपने दिमाग में रखनी है कि X axis is always log ten omega, it is never ever omega. Omega कभी नहीं होता है, हमेशा लॉग में होता है। अब आप एक चीज नोटिस करना बेटा, वन पे कितना मिल रहा है माइनस थर्टी फाइव। जरा वन यहां रख के देखना, जरा वन यहां रख के देखो, मिल रहा है माइनस वन थर्टी फाइव, मिल रहा है भाई माइनस वन थर्टी फाइव। इसका मतलब ये हुआ ये जो एंगल मिल रहा है ये एग्जैक्ट आ जा रहा है। इसीलिए तो मैंने बोला एक बेटर अप्रोक्सीमेशन हुआ ये, समझे? बेटर अप्रोक्सीमेशन क्यों हुआ? यहां तुमने सडन जंप दिखाया, अचानक से फेज माइनस नाइनटी से माइनस वन एट्टी हो गया। क्या कभी ऐसा हो सकता है? नहीं हो सकता। यहां तुमने उसको लीनियर वेरिएशन में कन्वर्ट कर दिया, तो this is much closer to the exact curve. दूसरी बात ये कि ये आपको ना कॉर्नर फ्रीक्वेंसी पे एग्जैक्ट फेज देता है, ये आपको कॉर्नर फ्रीक्वेंसी पे एग्जैक्ट फेज देता है, समझे भाई? मुझे बताओ सबको अच्छे से चमक गया ये बात कि that this is better approximation? चमका भाई? जल्दी बताओ। फेज प्लॉट चमका, मैग्नीट्यूड प्लॉट, फेज प्लॉट दोनों मैंने आपको बताए। आपको स्लोप का कॉन्सेप्ट समझ आया, आपको अप्रोक्सीमेशन का कॉन्सेप्ट समझ आया कि एक बार omega much much less than corner frequency लेते हैं और एक बार omega much much higher than corner frequency लेते हैं। बाकी लोग भी जवाब दो भाई साई के अलावा, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ या नहीं हुआ? एकदम मस्त तरीके से फील आया या नहीं आया? जल्दी से बताओ भाई। ठीक है, चला जाए आगे। अब देखो कुछ फंक्शंस के ना हम लोग Bode Plot देखेंगे। जैसे पहला है G S H S equal to one, अब आप यहां पे क्या कीजिए, G J omega H J omega equal to one. तो अगर मैं आपसे इसका मैग्नीट्यूड बोलूं तो यह आएगा वन, और अगर मैं कहूं मैग्नीट्यूड डीबी में बताओ तो ट्वेंटी लॉग वन ये आएगा zero. Angle G J omega H J omega ये क्या आ रहा है, जीरो। ठीक है, तो यहां पे आपके पास मैग्नीट्यूड आ रहा है बेटा जीरो डीबी और इसका एंगल भी क्या आ रहा है, सिंपली जीरो। देखो ये हमारा दोनों प्लॉट पता है सिंक में बनते हैं, एक साथ दिखाए जाते हैं दोनों ऊपर नीचे ना, ताकि फ्रीक्वेंसी एक्सेस दोनों की सेम रहे। अब यहां पे तो ज्यादा कुछ है नहीं वैसे बनाने के लिए भाई, आप खुद ही समझ पा रहे होगे। ठीक है, यहां पे आपका लॉग टेन ओमेगा, बट मैं आपको फिर बार बार बता रहा हूं बेटा, एग्जाम में लॉग नहीं लिखा होगा, एग्जाम में सिर्फ ओमेगा लिखा होगा, ये आपको समझना है, लॉग टेन ओमेगा आएगा। अच्छा पता है अभी अभी मेरे दिमाग में एक और बात आई कि मैं आप लोगों को ये बता रहा था ना कि Bode Plot इतनी जगह यूज होता है, हमें समझ भी नहीं आता। मैंने आपको एनालॉग का एग्जाम्पल दिया कि एनालॉग में जब आप एम्पलीफायर के अंदर फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स बनाते हो तो वो एक्चुअली Bode Plot होता है। फिल्टर्स के अंदर जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स बनता है वो Bode Plot होता है, और वो हम कभी रियलाइज करते नहीं है। पता है ऐसे नेटवर्क में जब आप ये पढ़ते हो ना सीरीज रेजोनेंस, पैरेलल रेजोनेंस, यहां पे आप रेजोनेंस का ग्राफ दिखाते हो, आप ये बोलते हो कि भैया आपका सीरीज आरएलसी है band pass filter, parallel RLC है आपका बैंड रिजेक्ट फिल्टर, ये भी आपके Bode Plot ही होते हैं बेटा, ये भी आपके Bode Plot होते हैं। जो आप कहते नहीं हो एक हाफ पावर फ्रीक्वेंसी आ जाती है, एक ओमेगा एच और एक ओमेगा एल, उनका ज्योमेट्रिक मीन होता है ओमेगा नॉट, तो वो Bode Plot से ही आया है एक्चुअली। ठीक है, वो सब Bode Plot है। अब ये देखो मैग्नीट्यूड जीरो डीबी बनाना है तो ऐसे जीरो डीबी की एक लाइन ले ली हमने। ठीक है, ऐसे ही फेज भी जीरो डिग्री रखना है तो ये जीरो डिग्री की लाइन आ गई भाई। ये मैग्नीट्यूड हो गया हमारा जीरो डीबी और ये फेज हो गया जीरो डिग्री। ठीक है, बड़ा सिंपल सा Bode Plot है। जब सभी कुछ जीरो जीरो है तो कुछ कंट्रीब्यूशन है ही नहीं, ना तो ये टर्म मैग्नीट्यूड में कुछ कंट्रीब्यूट करेगी ना तो एंगल में। अगर के कर दें तब क्या होगा, है ना, के मैं एक पॉजिटिव इंटी-, पॉजिटिव नंबर मान रहा हूं, तो मैं कह रहा हूं देखो के में कहीं एस तो है नहीं, तो जब आप एस की जगह जे ओमेगा रखोगे तो के तो के ही रहेगा, तो इसका मैग्नीट्यूड भी के आ जाएगा। अब मैग्नीट्यूड जब बेटा आप डीबी में निकालेंगे then it will come out to be 20 log k, और इसका अगर एंगल निकालोगे phi, phi will come out to be 0 degree. Phi कितना आ जाएगा आपका 0 डिग्री। अब आप यहां पे ये देखिए, इस बार मैग्नीट्यूड नॉन जीरो आ रहा है ना, पिछली बार तो जीरो आ गया था क्योंकि के वन था। इस बार जो मैग्नीट्यूड आएगा वो कितना आएगा, 20 लॉग के आएगा। अब पता है 20 लॉग के पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। सर ऐसा क्यों? क्योंकि बेटा अगर के वन से बड़ा हुआ तो तो 20 लॉग के पॉजिटिव आएगा, 1 के ऊपर लॉग पॉजिटिव वैल्यू देता है ना, और अगर के वन से छोटा हुआ तो 20 लॉग के नेगेटिव आएगा। तो आपका 20 लॉग के पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी आ सकता है। 20 लॉग के, ठीक है, और ये फेज हो गया 0 डिग्री, ठीक है। समझ में आया सबको? मैंने यहां पे के ये मान लिया है कि के आपका 1 से बड़ा है, जिस कारण से आपका ये जो मैग्नीट्यूड है ये पॉजिटिव आ रहा है, ठीक है, ये पॉजिटिव आ रहा है। अंकित बेटा एकदम सही बात कह रहे हो, जिंदाबाद था, जिंदाबाद है, जिंदाबाद रहेगा, लेकिन तुम्हारी रैंक नहीं आएगी, ठीक है, कभी भी नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? क्योंकि जो तुम जैसे बच्चे होते हैं ना, जो इधर उधर चैनलों पे भटकते रहते हैं, जो जिनका काम सिर्फ क्या होता है, चैनल पे जाओ, दूसरे चैनल की बड़ाई करो, इस चैनल की बुराई करो, इसको गाली दो, उसको गाली दो, टीचर्स के बीच में फाइट इग्नाइट कराओ, ये सारे बच्चे जो होते हैं ना, ये ऐसे ही घूमते रहते हैं इधर उधर, ये कहीं पहुंचते नहीं कभी मंजिल तक, ठीक है। कोचिंग हर एक अच्छा है, हर टीचर जो कि एक लेक्चर या एक वीडियो भी फ्री बना रहा है ना, वो टीचर बहुत अच्छा है, क्योंकि वो फ्री में कंटेंट दे रहा है, वो कुछ बच्चों की मदद कर रहा है, वो कहीं ना कहीं से किसी ना किसी तरह से कंट्रीब्यूट कर रहा है। लेकिन ये जो बच्चे हैं ना, जो इधर उधर भटकते रहते हैं, सिर्फ यही कहते हैं ये जिंदाबाद वो जिंदाबाद, वो बच्चों को कभी जिंदाबाद वाला नारा मिलता ही नहीं, मतलब बच्चे का नाम के साथ जिंदाबाद कभी लगेगा ही नहीं। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि हरकतें ऐसी हैं।
ना तो कभी रिस्पेक्ट मिलेगी, ना तो कभी सक्सेस मिलेगी, कुछ नहीं मिलेगा, बस यूं ही भटकते रहेंगे। आज इस चैनल पे, कल उस चैनल पे, परसों एग्जाम बदल लेंगे, कहेंगे भैया गेट मुर्दाबाद, फिर एग्जाम बदल लेंगे, चलो एसएससी करते हैं, ठीक है, या फिर और कोई बैंक पीओ कर लेंगे, सीजीएल एग्जाम दे देंगे, फिर वहां जाके इस कोचिंग की बुराई उस कोचिंग की बड़ाई, फिर लड़ बैठेंगे, ऐसे ही भटकते रहेंगे, उम्र बीत जाती है। ठीक है, ज्यादा करेंगे किसी प्राइवेट कंपनी के अंदर, टीसीएस, विप्रो, इन्फोसिस जैसी कंपनी में बीस पच्चीस हजार की नौकरी कर लेंगे। यही होना है, यही भविष्य है, और ये लिख के ले लो। अब देखो G S H S equal to S, चलो फाइनली एस आ गया हमारे फंक्शन के अंदर। अब मैं क्या कहता हूं, मैं कहता हूं भाई G J omega H J omega equal to J omega, तो जो इसका मैग्नीट्यूड है ना, मैग्नीट्यूड आ गया ओमेगा, तो मैग्नीट्यूड जो डीबी में आएगा वो क्या आएगा, ट्वेंटी लॉग ओमेगा, और जो फेज आएगा that will be 90 degree. अब देखो फेज तो सिंपल आ गया ना 90 डिग्री। अब यहां पे बेटा log 10 omega, log 10 omega के अगेंस्ट अगर मैग्नीट्यूड देखो तो ये मैग्नीट्यूड वाला फंक्शन क्या बता रहा है, ये बता रहा है slope equal to 20 dB per decade. अब देखो यार ये स्लोप यानी कि एक इंक्रीजिंग कर्व बन गया, करेक्ट, ये एक इंक्रीजिंग कर्व बन गया, इसका पॉजिटिव स्लोप आपके पास आ गया 20 डीबी पर डेकेड का। तो अब आप क्या करोगे, अब देखो कैसे बनाओगे ये कर्व। सर चालू कहां से होगा बेटा, ये इस बात पे डिपेंड करता है कि ओमेगा का स्टार्टिंग पॉइंट क्या ले रहे हो, ओमेगा का क्या स्टार्टिंग पॉइंट लोगे ना, इस बात पे डिपेंड करता है। जैसे बहुत बार क्या होता है ना, लोग स्टार्ट करते हैं स्टैंडर्ड वे में, या तो ओमेगा इक्वल टू वन से या फिर ओमेगा इक्वल टू पॉइंट वन से, ऐसा करते हैं। ठीक है, मान लो मैंने ओमेगा इक्वल टू वन से चालू किया, यानी लॉग टेन ओमेगा की वैल्यू जीरो जब थी, ठीक है, यहां पे आपका मैग्नीट्यूड था और यहां पे आपका फेज था, तो आपने स्टार्ट किया ओमेगा इक्वल टू वन से, यानी जहां लॉग ओमेगा था जीरो, तो यहां से ये जो स्ट्रेट लाइन निकलेगी बेटा, इसका स्लोप क्या होगा, इसका स्लोप होगा 20 dB per decade, 20 dB per decade. ठीक है, अब अगर फेज की बात करें, फेज आपका 90 डिग्री आ रहा है भाई, फेज आपका 90 डिग्री आ रहा है, ठीक है, तो ये फेज बन गया। तो इस टाइप से आपका स्ट्रेट लाइन बनेगा जिसका स्लोप होगा 20 डीबी पर डेकेड और यहां पे आपका एक कांस्टेंट फेज आ जाएगा 90 डिग्री। ठीक है, ये स्टार्टिंग पॉइंट आप देखोगे बेटा अलग अलग जगह अलग यूज करेंगे। अगर हम पॉइंट वन लेते, लॉग ऑफ पॉइंट वन होता माइनस वन, तो ग्राफ स्टार्ट होता माइनस ट्वेंटी से, यानी नीचे से शुरू होता, माइनस ट्वेंटी से जा रहा होता ऊपर की तरफ। ठीक है, तो डिपेंड करता है स्टार्टिंग पॉइंट आपका कहां पे है। तो ये स्टार्ट हो रहा है अभी मेरा जीरो डीबी से, क्योंकि मैंने ओमेगा वन को स्टार्टिंग पॉइंट माना है। अब केएस, केएस के केस में क्या होगा भाई, अब देखो G J omega H J omega, ये हो गया के जे ओमेगा, तो मैग्नीट्यूड क्या हो गया भाई, के ओमेगा। मैग्नीट्यूड डीबी में क्या हो गया, ट्वेंटी लॉग के ओमेगा, तो twenty log के minus twenty log, sorry plus twenty log omega. अब देखो लॉग ओमेगा के अगेंस्ट अगर देखोगे भाई, लॉग ओमेगा के अगेंस्ट अगर देखोगे तो यहां पे स्लोप अभी भी बन रहा है plus twenty dB per decade. Log omega के बाहर तो प्लस ट्वेंटी आ रहा है ना, और अगर इसका फेज देखो के जे ओमेगा, जे आने के कारण फेज इज 90 डिग्री, जे आने के कारण आपका फेज हो गया 90 डिग्री। ठीक है, अब यहां पे देखें, यहां पे देखो यार, ये जो है ना 20 लॉग, पहले आपका 20 लॉग ओमेगा आया था ना, तो ओमेगा इक्वल टू वन पे उसकी वैल्यू आपने जीरो ली थी। अब की बार ओमेगा इक्वल टू वन पे 20 लॉग ओमेगा तो जीरो हो जाएगा, लेकिन मेरे बच्चों अब की बार जो है ना मैग्नीट्यूड जीरो नहीं होगा। क्यों सर? क्योंकि मैग्नीट्यूड में एक टर्म और ऐड हो रही है ना, कौन सी, 20 लॉग के। मान लो के ग्रेटर देन वन है, अगर के ग्रेटर देन वन है तो 20 लॉग के पॉजिटिव आएगा, है ना। जब लॉग के अंदर के आ जाता है ना तो पॉजिटिव नेगेटिव कैसे जज करते हैं, अगर के वन से बड़ा हुआ तो पॉजिटिव आएगा, के वन से छोटा हुआ तो नेगेटिव आएगा। तो अब की बार कैसे स्ट्रेट लाइन बनेगी हमारी, it will go like this. ठीक है, इसका स्लोप होगा 20 डीबी पर डेकेड। हमने ना ओमेगा इक्वल टू 1 से ग्राफ को चालू किया है और इसका इंटरसेप्ट है 20 लॉग के। ये इंटरसेप्ट नेगेटिव भी हो सकता था अगर के की वैल्यू 1 से छोटी होती। और फेज की लाइन कांस्टेंट आएगी, दैट इज एट 90 डिग्री। चमका भाई सभी लोगों को बताओ जल्दी से, ये बात चमक गई अच्छे से कि किस टाइप से इसका मैग्नीट्यूड और फेज प्लॉट बन रहा है। अब K S to the power P, K S to the power P, ठीक है। अब S to the power P, अगर मैं G J omega H J omega निकालता हूं तो K J omega to the power P. अब अगर मैग्नीट्यूड लोगे तो जे हटा दोगे ना भाई, मैग्नीट्यूड में जे हटा दोगे तो magnitude in dB is 20 log K omega P, ठीक है। तो 20 log omega, sorry 20 log K plus 20 P log omega, ठीक है। तो यहां पे लॉग ओमेगा के बाहर क्या वैल्यू आ रही है, that is 20 P dB per decade. और एंगल क्या आ रहा है, एंगल आ रहा है 90 degree into P. Power P है ना, आप जानते हो किसी कॉम्प्लेक्स नंबर की पावर रेज करने से एंगल में वो मल्टीप्लाई हो जाता है। तो 90 डिग्री इंटू पी, जैसे अगर s का स्क्वायर है तो 180 हो जाएगा, s का क्यूब है तो 270 हो जाएगा। इस टाइप से जो भी आप पावर में p रेज कर रहे हो वो एंगल के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है भाई। अब देखिए इसका कैसे बनेगा ग्राफ। तो यहां पे जो स्लोप है ना वो भी मल्टीप्लाई हो चुका है, ठीक है। ये फाई है, ये मैग्नीट्यूड है, लॉग 10 ओमेगा, ठीक है। अब ये ओमेगा इक्वल टू 1 है। अब ओमेगा इक्वल टू 1 पे क्या बचेगा बेटा, 20 लॉग के बचेगा। तो 20 लॉग के से स्टार्ट तो होगा, लेकिन लाइन का स्लोप क्या बनेगा, 20p। 20p का मतलब अगर p हो गया 2 तो हो जाएगा 40, p हो गया 3 तो हो जाएगा 60, p हो गया 1 तो हो जाएगा 20। तो देखो यहां से स्टार्ट होगी ये मान लो P की वैल्यू वन के लिए है, फिर ये P की वैल्यू टू के लिए है, फिर ये P की वैल्यू थ्री के लिए है। ये देखो, ये P इक्वल टू वन के लिए स्लोप है ट्वेंटी डीबी पर डेकेड, ये P इक्वल टू टू के लिए फोर्टी डीबी पर डेकेड, और ये बेटा P इक्वल टू थ्री के लिए सिक्सटी डीबी पर डेकेड। ठीक है, अब ऐसे ही फेज में देखो नाइंटी P आ रहा है ना, तो अगर P आपका वन होगा, अगर P वन होगा तो नाइंटी डिग्री आएगा, P अगर आपका वन होगा तो नाइंटी डिग्री आएगा, P टू होगा तो वन एट्टी आएगा, P थ्री होगा तो टू सेवेंटी आएगा। ठीक है, समझ गए? तो आपने जनरलाइज कर दिया ना, मतलब एक तरह से ये समझ लो ये ओरिजिन पे एक पोल है, तो आपने ओरिजिन के एक पोल को ना जनरलाइज कर डाला कि ओरिजिन पे, सॉरी ओरिजिन पे एक जीरो है, तो ओरिजिन पे कितने ऑर्डर का जीरो होगा। इस टर्म का क्या मतलब है? Zero of order P at origin. तो आपने इसको जनरलाइज कर दिया। ठीक, ठीक है भाई। अब देखो आप डिनोमिनेटर में ले आओ एस। अगर आप बेटा डिनोमिनेटर में एस ला रहे हो तो now you are creating a pole at origin. आप क्या कर रहे हो? You are creating a first order pole at origin. ठीक है, फर्स्ट ऑर्डर पोल बन गया ओरिजिन पे। अब इसके अंदर क्या करें भाई, इसके अंदर भी आप G J omega H J omega लगाइए तो ये बनेगा वन बाय जे ओमेगा। तो मैग्नीट्यूड क्या आएगा, जे हट जाएगा मैग्नीट्यूड में, वन बाय ओमेगा। तो मैग्नीट्यूड डीबी में क्या आएगा, twenty log one by omega minus twenty log omega. और एंगल क्या आएगा, angle will be minus ninety degree. J आ रहा है ना नीचे, तो जे नीचे आने के कारण एंगल आ रहा है माइनस नाइंटी डिग्री। अब यहां पे ये जो टर्म आ रही है माइनस ट्वेंटी लॉग ओमेगा, इस टर्म का स्लोप क्या हो गया, स्लोप हो गया minus twenty dB per decade, minus twenty dB per decade. ठीक है, तो देखो अब इसका ग्राफ कैसे बनेगा। अब की बार जो है ना स्लोप नेगेटिव है, यानी कि डिक्रीजिंग फंक्शन बनेगा। किसी भी फंक्शन का जब स्लोप नेगेटिव होता है उसका मतलब हमेशा होता है डिक्रीजिंग फंक्शन, ठीक है। उसका मतलब क्या होता है हमेशा? डिक्रीजिंग फंक्शन। अब अगर आप ओमेगा इक्वल टू वन पे देखोगे तो माइनस ट्वेंटी लॉग ओमेगा भी जीरो देगा, ठीक है, ट्वेंटी लॉग ओमेगा भी जीरो देगा। हाँ बेटा, गेन मार्जिन इंपॉर्टेंट है और बिल्कुल एटीसी की डेट शॉकिंग है, बट सून ही मैं आपके लिए एक वीडियो रिलीज करने वाला हूं जिससे शायद आपको थोड़ा सा आराम मिले, शायद आपको थोड़ा सा बेहतर फील हो भाई। तो माइनस ट्वेंटी लॉग ओमेगा का जब आप ग्राफ बनाओगे तो आप ओरिजिन से एक स्ट्रेट लाइन ऐसे निकालोगे जिसका कि स्लोप होगा। सर ओरिजिन से क्यों निकाली? क्योंकि बेटा ओमेगा वन पे मैग्नीट्यूड आ रहा है जीरो, देख लो ओमेगा इक्वल टू वन पे, और इसका जो फेज आ रहा है, फेज आ रहा है कांस्टेंट माइनस नाइनटी, ठीक है। तो देखो जब पोल आ रहा है ना आपका, तो फेज नेगेटिव का कंट्रीब्यूशन दे रहा है, वो स्लोप भी नेगेटिव कंट्रीब्यूट कर रहा है, और जब आपका जीरो आ रहा है यानी न्यूमरेटर में कोई टर्म आ रही है तो स्लोप और एंगल दोनों पॉजिटिव दे रहा है, ठीक है। अगला के बाय एस जैसे हमने पहले किया था भाई, अब यहां पे G J omega H J omega क्या बनेगा, के बाय जे ओमेगा, ठीक है। तो यहां पे आपका मैग्नीट्यूड हो गया के बाय ओमेगा, और मैग्नीट्यूड डीबी में कितना हो गया, twenty log K minus twenty log omega, और फेज कितना हो गया, क्योंकि जे नीचे आ रहा है तो फेज इज माइनस नाइनटी। अब की बार देखो ओमेगा इक्वल टू वन पे मैग्नीट्यूड जीरो नहीं जाएगा ना, अब की बार ओमेगा इक्वल टू वन पे मैग्नीट्यूड रहेगा ट्वेंटी लॉग के, और अगर मैं ये मान लूं कि भाई के आपका वन से बड़ा है तो twenty log K will be positive, twenty log K will come out to be positive. सारी चीजें समझ आ रही है ना भाई अच्छे से, ये सबके Bode Plot. अभी पता है हम लोग क्या कर रहे हैं ना, हम लोग हर एक टर्म का Bode Plot बना रहे हैं, फिर हम क्या करेंगे, सारी टर्म एक ही फंक्शन में एक साथ लेंगे और पूरे फंक्शन का Bode Plot इन सबके जुड़ करके बन जाएगा, इन सबके Bode Plot जोड़ के बन जाएगा। अब देखो अब की बार जो है ना एक लाइन तो बनेगी, लेकिन वो ओरिजिन से ना स्टार्ट होके वो स्टार्ट होगी ट्वेंटी लॉग के से।
और उसका स्लोप क्या होगा, माइनस ट्वेंटी डीबी पर डेकेड। ये हो गया ट्वेंटी लॉग के, ठीक है, और स्लोप हो गया माइनस ट्वेंटी डीबी पर डेकेड, समझे। और फेज तो अभी भी कितना बन रहा है, माइनस नाइनटी, फेज अभी भी आ रहा है माइनस नाइनटी। अब जैसे आपने पीएथ ऑर्डर का जीरो लिया था ओरिजिन पे, ठीक है, अब ऐसे ही आप क्या ले लो, पीएथ ऑर्डर का पोल ले लो ओरिजिन पे। Can we take 180 instead of zero, मतलब कहां पे 180 ले रहे हो जीरो को। अब यहां पे देखो क्या होगा, G J omega H J omega K by J omega to the power P, ठीक है। तो मैग्नीट्यूड क्या हो गया, K by omega to the power P. तो मैग्नीट्यूड डीबी में क्या हो गया, twenty log K minus twenty P log omega, ठीक है। अब यहां पे क्लियर दिख रहा है लॉग ओमेगा के बाहर टर्म है माइनस ट्वेंटी पी, तो minus twenty P dB per decade, minus twenty P dB per decade, ठीक है। और इसका एंगल जे की पावर पी आ रही है ना, तो minus ninety into P, minus ninety into P. अब देखो कैसे बनेगा, ये फिर से हमने वाई एक्सिस ले ली। अब की बार भी क्या होगा ना बेटा, सभी कर्व्स का स्टार्टिंग पॉइंट तो ट्वेंटी लॉग के ही रहेगा। अब लेकिन देखो P के हिसाब से ना अलग-अलग लाइन यहां पे बन सकती हैं। जैसे एक बन जाएगी P इक्वल टू वन के लिए माइनस ट्वेंटी के स्लोप वाली डीबी पर डेकेड, एक इससे थोड़ी ज्यादा टेढ़ी बन जाएगी P इक्वल टू टू वाली minus forty dB per decade, ठीक है। ऐसे P इक्वल टू थ्री के लिए minus sixty dB per decade. और एंगल की जब बात करोगे बेटा तो एंगल एक तो P इक्वल टू वन के लिए माइनस नाइनटी बन गया, ठीक है। इसीलिए मैंने बोला था ना, याद है कि आपका जो स्लोप है वो मल्टीपल में चलता है ट्वेंटी या माइनस ट्वेंटी के, तो माइनस नाइनटी माइनस वन एट्टी, ये ग्राफ है p इक्वल टू वन के लिए और ये है p इक्वल टू टू के लिए, सिंपल, ठीक है। Reference line of phase plot, हाँ ले सकते हो, जीरो डिग्री की जगह माइनस वन एट्टी डिग्री ले सकते हो, बस मेंशन कर देना यहां, है ना, मेंशन कर देना। चलो अब ये एरर कोएफिशिएंट मैं आपको ना अगले लेक्चर में पढ़ाऊंगा। अभी बस आप लोगों ने क्या मेनली देख लिया है बेटा, आप लोगों ने ये देख लिया है कि कैसे अलग-अलग टर्म का प्लॉट बनाया जाता है, ठीक है, ये बात क्लियर है। तो आप ये असाइनमेंट भी ट्राई कर सकते हो। अब देखो यार, अगर कोई भी बच्चा अनअकैडमी ज्वाइन करना चाहता है तो प्लस और आइकॉनिक हमारे पास दो सब्सक्रिप्शंस हैं, दोनों में ना आपको टॉप टीचर्स मिलते हैं, जैसे मैं, Vishal sir, Aditya sir, Siddharth sir, Shankar sir. Class में रेज अ हैंड की फैसिलिटी, आप रेज हैंड करके ऑडियो पे आ सकते हो, डाउट क्लियरिंग क्लास कर सकते हो, डेली रात साढ़े दस बजे होती है। आज का डाउट में अपना डाउट पोस्ट कर दो बेटा, हर डाउट का वीडियो सोल्यूशन मिलेगा। तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि आपका डाउट अनआंसर्ड रह जाए, इतने तरीके हैं डाउट सॉल्विंग के। क्लास में जितना कुछ पढ़ाएंगे एज अ पीडीएफ डाउनलोडेबल होगा, टेस्ट सीरीज इंक्लूडेड होगी। बाकी आइकॉनिक में एक्स्ट्रा बेनिफिट क्या है बेटा, घर पे नोट्स डिलीवर कराए जाते हैं, physical notes, one to one mentorship आपको दी जाती है, आपका एक कोच आपको असाइन किया जाता है, ठीक है, स्ट्रैटेजी और स्टडी प्लान आपका बनवाया जाता है, और ओपन हाउस में आप ऑडियो इंटरेक्शन कर सकते हो। Period of oscillation two pi by omega D, ठीक है। अब देखो अगर आपको अनअकैडमी ज्वाइन करना है तो आपको ड्यूरेशन चूज करनी है और पेमेंट करते टाइम आपको कोड लगा देना है Ankit ESE। This will give you maximum discount and it will bring you under my personal guidance, जिससे कि आप एकदम नेक्स्ट लेवल पे चीजों को तैयार कर सकते हो। पटनम बेटा अभी तक तो मैंने सिग्नल नहीं पढ़ाया, ना ही यूट्यूब पे ना ही प्लस पे। और देखो आपको मेंटरशिप का फायदा कैसे लेना है, आपको ना पहले से वन टू वन अपने मेंटर के साथ एक सेशन बुक कर लेना है, ठीक है। थोड़ा अर्ली बुक करना क्योंकि उस टाइम पे आप और आपका मेंटर दोनों फ्री होने चाहिए। अब इस सेशन में आप क्या करोगे, ऑडियो कॉल पे आप बात करोगे अपने डाउट्स के बारे में, स्ट्रैटेजी के बारे में, मोटिवेशन के बारे में, कोई पर्सनल प्रॉब्लम अगर आपको आ रही है तो ये सारी चीजें आप डिस्कस करोगे।
इनके पास आपका पूरा कच्चा चिट्ठा, पूरी हिस्ट्री रहती है, तो आप अपना फीडबैक मांग सकते हो कि कहां आप गड़बड़ कर रहे हो, कैसे आपको इंप्रूव करना है। और अगर आप कुछ दिन के लिए छूमंतर हो गए, गायब हो गए, तो ये लोग खुद भी आपको कॉल करते हैं ये जानने के लिए कि कोई इशू तो नहीं आ गया आपकी तैयारी में। अगर ऐसा है तो then they will try and help you out. अब देखो यार, आपको कितने सेशन मिलते हैं मेंटरशिप के, जितने महीने का सब्सक्रिप्शन लेते हो ना उससे डबल सेशन मिलते हैं। बट ऐसा कोई लिमिटेशन मत सोचना कि आपको हर रोज हर महीने दो ही सेशन करने हैं, आप कम या ज्यादा भी कर सकते हो। पहला 30 मिनट का सेशन आपका इंट्रोडक्टरी सेशन फ्री होता है। इसमें आप अपने मेंटर के से बात करते हो, वो आपका बैकग्राउंड समझता है और उसी अकॉर्डिंगली आपको गाइडेंस प्रोवाइड करता है। और इसके बाद के सेशन आप अपने कन्वीनियंस पे शेड्यूल कर सकते हो। और अगर आपको फाइनेंशियल इशू हो रहा है बेटा तो डरने की कोई बात नहीं है। अनअकैडमी के पास है loan facility without any interest, यानी कोई इंटरेस्ट नहीं लगेगा, आप फीस ईएमआई पे भर सकते हो। दो घंटे में आपका लोन अप्रूव किया जाएगा, कम से कम पेपर वर्क है, आपको हेडेक नहीं होगा। और कितने टाइम में आपको वो लोन रीपे करना है, कितने ड्यूरेशन की ईएमआई बनवानी है, वो फ्लेक्सिबल है। और आप रिजल्ट्स देखो बेटा, रिजल्ट्स देख के आप खुद में आपके अंदर मोटिवेशन आएगा। ए I R one और इसके अलावा टॉप टेन में छह रैंकर हमने प्रोड्यूस किए हैं। अब अगर this doesn't motivate you, nothing else can. तो बेटा ये ध्यान रखो, अगर आप हमारे साथ प्लस पे आके मेहनत करते हो, there is nothing that you can not achieve. और ये लेटेस्ट बैच है बेटा, बीवी रेड्डी सर का बैच स्टार्ट हुआ है, डिजिटल स्टार्ट किया है उन्होंने फॉर 24 as well as 2023 electrical and EC। तो आप किसी भी ईयर की तैयारी कर रहे हो, definitely you can start with digital. और ये मेरा टेलीग्राम चैनल है भाई, मेरे साथ कनेक्टेड रहिए, डेली क्वेश्चंस, लेटेस्ट अपडेट्स, सारी इंफॉर्मेशन यहां पे आपको मिलती है, तो इस चैनल को ज्वाइन जरूर कर लेना, बी here. और इसके अलावा देखो ये हमारी टीम का कॉन्टैक्ट नंबर है, जहां पे आप कॉल करके डिस्कस कर सकते हो सब्सक्रिप्शन के बारे में, ऑफर के बारे में और जर्नी के बारे में। और देखो यार, अगर आपको मेरे नोट्स चाहिए, ये जो यूट्यूब लेक्चर्स के हैं, तो आप अनअकैडमी होम पेज पे जाएंगे, ऐप के कम्युनिटी में जाएंगे, डिस्कवर में मुझे ढूंढेंगे, मेरी कम्युनिटी का हिस्सा बनेंगे। अदरवाइज इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी कम्युनिटी का लिंक दिया है, वहां से क्लिक करके डायरेक्ट पहुंचेंगे। लेकिन कम्युनिटी पे जरूर आना, सारे पीडीएफ अवेलेबल हैं। Thank you everyone, thanks a lot. अब हम लोग मिलेंगे मंडे को same time same place. Let's crack it.